नमस्कार, बीसीएन न्यूज की प्रदेश की खबरों में मैं भाग्यश्री आपका स्वागत करती हूँ। बढ़ते हैं खबरों की ओर। फिरोजाबाद के शिकोहाबाद रोडवेज बस स्टैंड उत्तर प्रदेश राज्य सड़क परिवहन निगम कर्मचारी अधिकारी संयुक्त संघर्ष मोर्चा शिकोहाबाद के रोडवेज डिपो के कर्मचारियों ने काली पट्टी बांधकर प्रदर्शन किया। शिकोहाबाद डिपो के कर्मचारियों ने काली पट्टी बांधकर प्रदर्शन किया। इस प्रदर्शन में जमकर नारेबाजी की। अपनी सात सूत्रीय मांगों को लेकर कुछ रोडों पर पड़ी प्राइवेट वाहनों को लाइसेंस देने का विरोध किया है। इसके साथ साथ कर्मचारियों के वेतन में कटौती का भी विरोध किया गया। कर्मचारियों की रोजी रोटी की समस्या खड़े होने की आशंका जताई। इस प्रदर्शन में संजय बाबू बघेल, आलोक यादव, नरेंद्र यादव, अवनिंद्र यादव, राधा कृष्ण सुधीर यादव, देश दीपक, अर्जुन सिंह, सुखबीर प्रबल, किशोर राकेश सिंह, आलोक यादव, राजेंद्र सिंह यादव, नेपाल सिंह, रविंद्र सिंह, अशोक यादव, देवेंद्र सिंह, शिव कुमार यादव, नसीम अली गुल्ली उर्फ अवधेश कुमार, अन्य अधिकारी कर्मचारी उपस्थित रहे। शिकोहाबाद डिपो कर्मचारी के द्वारा जानकारी में बताया गया कि अगर हमारी समस्याओं को नहीं सुना गया और इसका निस्तारण नहीं किया गया तो हमारा यह मोर्चा और भी आगे जाएगा।
आज आज कार्यक्रम ये था कि संयुक्त मोर्चा के आह्वान पर परिवहन निगम से ये आज हुआ है कि जो काली पट्टी बाँध के एक तारीख से लेकर सात तारीख तक हम लोग विरोध प्रदर्शन करेंगे, शांति तरीका से विरोध प्रदर्शन करेंगे। जो हमारे राष्ट्रीयकृत मार्ग हैं उन पर प्राइवेट परमिट दे रहे हैं। जब हमारे पचपन हजार कर्मचारियों को नुकसान की कर रहे हैं लोग, ये कारण है मेन कारण। और संविदा कर्मचारी कटौती हो रही बेवजह से।
बीसीएन न्यूज के लिए फिरोजाबाद से रिहान अली की रिपोर्ट। सड़क सुरक्षा माह के अंतर्गत छात्र छात्राओं को डीपीएस स्कूल यमुनापुरम में यातायात नियमों के संकेत व नियमों की ट्रैफिक इंस्पेक्टर शौर्य कुमार ने दी जानकारी। बुलंदशहर में सड़क सुरक्षा माह के अंतर्गत छात्र छात्राओं को यातायात नियमों व संकेतों को जानकारी दी गई तथा उनको दुर्घटनाओं से बचाव हेतु समझाया गया, जिसमें स्कूल के छात्र छात्राओं ने काफी रुचि दिखाई व सावधानी से गाड़ी चलाने की गुण भी सीखे, जिससे दुर्घटनाओं से बचा हो सके। इस अवसर पर TSI Vijay Pal Singh, head constable Bhupendra Chikara आदि मौजूद रहे। बीसीएन न्यूज के लिए बुलंदशहर से जावेद खान की रिपोर्ट। फर्जी कॉल सेंटर चलाकर ठगी करने वाले गिरोह का हुआ पर्दाफाश। लखनऊ की साइबर क्राइम सेल ने अंतर्राज्यीय तीन जालसाज को किया गिरफ्तार। चिन्हट के देवा रोड पर गो इंडिया नाम से चला रहे थे कॉल सेंटर। चिन्हट के देवा रोड पर गो इंडिया नाम से चला रहे थे कॉल सेंटर। चार शातिर जालसाजों ने मिलकर बनाया था फेक कॉल सेंटर। दिल्ली में बैठकर अमीर नामक युवक द्वारा संचालित किया जा रहा था यह कॉल सेंटर। जालसाजों ने इंटरव्यू के माध्यम से चार लड़कियों को दी गई थी नौकरी।
ठगी का शिकार बनाने के लिए लुभावने सपने देखकर फंसाया जाता था अपने जाल में। लॉकडाउन के बाद से ही इस फेक कॉल सेंटर का इन अपराधियों ने लखनऊ में किया था शुभारंभ। ठगी करने के बाद यह जालसाज आपस में बांट लिया करते थे ठगी किए हुए रुपए। अभी हाल ही के दिनों में क्रेडिट कार्ड बनाने के नाम पर सिराज नामक युवक से भी की थी तीस हजार की ठगी। शातिर जालसाजों ने एसबीआई बैंक से संबंधित वर्चुअल नंबर का कर रहे थे इस्तेमाल। लखनऊ की साइबर क्राइम सेल ने हसनगंज थाना में दर्ज हुई शिकायत का खुलासा किया। BCN news के लिए लखनऊ से वशिष्ठ चौबे की रिपोर्ट। कब्रिस्तान की जमीन पर कब्जा करने का आरोप लगा दंपति ने छह बच्चों संग लगाई थी आग। आज एक और बच्चे की हुई मौत। कानपुर देहात के मूसानगर में 28 जनवरी की रात्रि में जमीन पर कब्जा करने का आरोप लगा। गुलफाम ने पत्नी और छह बच्चों के संग आग लगा ली थी, जिसमें आठ लोग गंभीर रूप से झुलसे गए थे। सूचना के बाद मौके पर पहुंचे पुलिसकर्मियों ने सभी झुलसे लोगों को अस्पताल भिजवाया। वहीं आग से झुलसे लोगों को बचाने में थाने का एक सिपाही भी गंभीर रूप से झुलस गया था। वहीं झुलसे लोगों का इलाज लखनऊ में चल रहा है। आज इलाज के दौरान कल एक बच्ची चांद तारा तीन वर्ष की मौत हो गई है और आज दूसरे बच्चे के इलाज के दौरान मौत हो गई। वहीं घटना में बीजेपी नेता ने कब्रिस्तान की जमीन पर कब्जा न करने की बात कही थी। साथ ही बीजेपी नेता ने उनके द्वारा जमीन खरीद कर बनवाए जाने की बात कही थी, जिसकी राजस्व टीम द्वारा जांच भी कराई गई थी। बीजेपी नेता ने इस घटना को राजनीतिक षड्यंत्र के चलते फंसाए जाने की बात कही थी। मुसानगर में हुई घटना अब राजनीतिक रूप ले चुकी है और गुलफाम के माता-पिता से मुलाकात कर घटना के बारे में जानकारी ली और पीड़ित को न्याय न मिलने पर इस मामले को विधानसभा में उठाने की चेतावनी दी, जिसमें अधिकारियों की मिलीभगत थी।
मतलब हमारा ये कि मतलब ये शासन ने जहाँ भी अस्पताल में भर्ती किया गया है <clears throat> आखिर उसका वहाँ इलाज हो रहा कि मौत का इलाज हो रहा। दूसरी बात ये यहाँ पर जाने की कोई भी कितना मरीज़ गाफिल हो वहाँ उसके अंदर किसी को जाने नहीं देते, ना बात होने देते, ना अच्छा ना बुरा, कुछ ये भी नहीं पता चलता कि कहाँ है या कौन एक दूसरे से मिलने भी नहीं दे, अच्छी बुरी बात पूछ ले तुम्हें आराम है कि नहीं मिले। कहाँ बंद करे हैं अलग अलग, बीबी को उसके अलग बंद किए है, उसको अलग बंद किए है, बच्चों को अलग बंद किए, तुम क्या कर रहे हो कि ऐसे अजर्रा डारे हो, कुछ नहीं हो रहा। पता चला एक मर गया तो उन्हें भेज दो मर गया। ये क्या है, कौन सा अस्पताल है भैया, ऐसे शासन की ज़रूरत क्या पड़ी है।
वहीं घटना की जानकारी पर क्षेत्रीय लोगों ने दुख जताया है और न्याय दिलाने की बात कही है। BCN news के लिए कानपुर देहात से रजा मोहम्मद की रिपोर्ट। BCN news की प्रदेश की खबरों में फिलहाल इतना ही। अन्य खबरों से हम आपको यूं ही रूबरू करवाते रहेंगे। देखते रहिए BCN news. नमस्कार।